हवे आपने अक्षर ब्रह्म गुणाती सत्र व्याख्यान माला मा आगणवदिये प्रगट ब्रह्म स्वरूप परंपुज्य महंत स्वामी माहराजनी प्रेणाथी आयोजीत आ प्रवचन श्रेणी मा अत्यार सुधी चार प्रवचन पुष्पो खिली चुक्या छे ए प्रवचन पुष्पो नी प्रत्यक पांखडी मा थी अक्षर पुर्षोतमनु ग्नान श्रीजी सम्मत छे अने शास्त्र सम्मत छे ते वाद आपनने मानवा मली अक्षर ब्रह्म गुणाति सत्र ना आजना पांच मा दिवसे आपने ये अनादी अक्षर ब्रह्मनी मोटाई नेज मालवा माटे जै रहा चिए भगवान स्वामी नारायन तथा संप्रदैना शास्त्रो अने भारतिय संस्कृतिना वैदिक शास्त्रों मा जे अक्षर ब्रह्मनों महिमा गवायो छे ए अक्षर ब्रह्मना महिमानु गान गुणातितानन स्वामीना समकालिन परमहंसो एक कर्यू छे अनेक विद सांप्रदाईक शिला लेखो मा पन अक्षर ब्रह्मना महिमानो सूर संबलाई छे तो आ विशयने लाईनेज सुनो अक्षरनी मोटाई आ विशयक प्रवचनो लाब आजे आपनने आप्पा माटे उपस्थित छे पुझिय शुती प्रकाष स्वामी तो तेवने आपने विनंती करिये के सुनो अक्षरनी मोटाई आ विशयक प्रवचनो अपने लाबापे पुझिय शुती प्रकाष स्वामी श्री स्वामी नाराण भगवाननी जै अक्षर पुर्शूतम महराजनी जै गुनातितानन स्वामी महराजनी जै गगजी महराजनी जै शास्त्री जी महराजनी जै योगी जी महराजनी जै प्रमुक्स्वामी महराजनी जै महंत स्वामी महराजनी जै प्रमुक स्वामी महराज शताब्दी महत्सवनी जै किम्तद ब्रह्म आ जुग जुनो प्रश्ण अन्य भगवान श्री क्रश्ण ने कहेली अक्षरनी मोटाई भगवत गीतामा वणायेली छे अन्य आधारे अत्वा एनी जेमज उपनिशदो ब्रह्म सुत्रो, पुराणो इतियास ग्रण्थो अक्षरनो महिमा अक्षरनी मोटाई गणी कहवानी पाण पुरुषोत्तम बेला आव्या परब्रह्म रे पुरुशोतम परब्रह्मनी साथे ज्यारे अक्षर ब्रह्म आया त्यारे आपने अक्षरने ओड़ ख्या मोटाई तो हती पण ए अक्षर एटले गुणातितानन स्वामी ए त्यारे खबर पड़ी आजे ज्यारे अक्षर नी मोटाईनों विचार करिये छिये त्यारे अक्षर नी महत्ता जानवी शा माटे अक्षर नो मही मा जानवो शा माटे एपन थोड़ विचारिये अध्यात्म मार्ग मा परमपद एटले मोक्ष जैने भगवद गीता ये ब्राम्मी स्थिती कई जैने चांदवज्य उपनिश्य दे अशरीरी स्थिती कई ये स्थिती माया बे मोटा विग्न वचनामरत मध्यनू त्रिजू समझावेचे एक गिनानमार्ग मा पतन एटले हुँ ब्रह्म छू एम मानता परमात्मानी उपासनानू पतन श्रीजी माहराज आप पतन थी अठकाव वानो उपाईद जनावता कहे छे के ए ब्रह्म थी पर परब्रह्म छे ए ब्रह्म ना पन कारण आधार अने अंतरियामी छे कर्मफल प्रदाता छे आटलो जो सिध्धान ब्रह्म गिनानमा उमेर आए तो आपनने ब्रह्म गिनान छे ए बाधक नहीं थाई साधक थशे, दूशन नहीं थाए, भोशन थशे अर्थात निर्वीग्ण पने परंपदने प्राप्त करवा माटे ब्रह्मने जानवा आवश्यक छे परब्रह्मना यथार्थ गिनानने समझवा माटे ब्रह्मने जानवा आवश्यक छे ब्रह्मविद आपनोती परम। श्रीजी महराद वचना मृत्मा अवारम वार क्या छे, प्रतम ना ते सटना वचना मृत्मा क्या छे, त्रवन चार ग्रष्टान तो थी क्या छे, अक्षरधाम पण मुर्तिमान छे, पड़ कोईनी नजरे आवे नहीं ते शा माटे जे, एवा ब्रह्मान एक एक रोम मा सिंख्यात उड़ताज फरे चे एवडा मोटा छे, ते अक्षरधाम ने विशे पुर्षोत्तम भगवान पोते सदा बिराजमान छे, पुर्षोत्तम नो महीमा समझवा मेटे अक्षर जानवा आवश्यक छे, प्रतम ना एकावन ना वचना मृत्म पोते समझे मा कह छे, अक्षरनी द्रश्टिये करीने जोहिये, तो महापूरुषाधिक सर्वे नथी, एक अक्षरत छे, औने ते अक्षर थकी पर अक्षरातीत एवाजे पुर्षोत्तम भगवान ते छे, अक्षरने जानवानी आथा आवश्यक ता, औने आ अक्षरने जा अग्षर्धाम अने मुक्तो एश्वरिय सहीत पदारेचे एवाद करता जनावी माटे भगवानना भक्तने भगवाननों स्वरुप अक्षर्धाम सहीत पृत्वी पर विराजमान छे एम समझभू अने बीजा आगल पन एवी रिते वार्ता करवी आवचनो परमाणे आक्षरने जानवी अती आवश्यक छे अक्षर साथे पुर्शोत्तम पृत्वी पर विराजमान छे ए समझभू अने वाद करवी एना कानने संप्रदाय मा जा जा पुर्षोत्तम ना स्थान को बेना पुर्षोत्तम ना प्रसादी ना स्थानों बेना ए बद्धाना नाम अक्षर पाड़वा माईवा गडडा, कारियानी, महराद नु निवास्थान अक्षर ओरड़ी, अमदावाद मा नन्नारण्य मंदीर पासे पदरावेला गन्शम महराद नु मंदीर इटले अक्षर भुवन, वर्ताल मा प्रसादी नी वस्तोनों संग्रस्थान अक्षर भुवन, गडडा मा गेला नदीम खड़ खड़ यो, यानु एक नाम अक्षर तीर्थ, उनमत्य गंगा महत्म्य मा कहेलो छे, सहस्र धरो, यानु नाम अक्षर घाट, जुनागड मा जिनाभायनी मेडी, जिया श्रीजी महराद उतरता, ये अक्षर ओरडी, जुनागड मा श्रीजी महराद जिया स्नान अने गुणातितानंद स्वामी पन स्नान करवा जता ए ब्रह्मकुंड आम पुर्शोतम साथे अक्षर जोड़ाई गयू अविभाज्य पने संक्लायू अने एम कई ये तो चाले के जे एम श्रीजी महराज एकने अद्वीती ये अचे एम अक्षर ब्रह्म पन एकने अद्वीती ये होवा थीज महराज एने साथे लईने पधार्या ए अक्षर धाम एटले गुणातितानंद स्वामी आग गुणातितानंद स्वामी अक्षर ब्रह्म छे ये समझवानी बेर रीत आपड़े विचारीशू पुर्वेथ हैला सद्गुरु संतोय गुणातितानंद स्वामी ना अद्वितीय गुणो द्वारा एमने अक्षर ब्रह्म जाएन्या एमनो महिमा जाएन्यो अने बिजु अक्षर ब्रह्म तरीके नाम अक्षर ब्रह्म गुणातितानंद स्वामी एम कईने महिमा जाएन्य प्रफम क्रम्मा सद्गुरु परम उसो उता अक्षर ब्रम्मा गुणातितानन स्वामी ने श्रीजी माहराद नी जयम एक अने अदवितीय कहे। माहराद निजें समास करना रा करावना रा क्ये है। श्री जी महाराद पो ते अक्षर ने एक अन्य अद्वीतिया कहें लोयाना सत्तर ना वचना मृत्माह। घणा होत तो अक्षर आवाचे एवु बोल्या होत। गुपालानन स्वामी स्वयम सारी पेठे गुणातितानन स्वयनों महीमा जानता। अने एमने जाहर मा एक वाद करेली के अने गुणातितानन स्वामी नी वाद करीजे। श्रीजी महाराध्य एकांतिक मा भेद देखाल्यों ने कहुँ जे। ए जेवातों आ समय एकज छे बिजो एवो कोई न थी। महाराध्यनों रेफरेंस आपीने गुपालानन स्वामी पेला प्रक्रणनी नववाणुमी वाद करे छे। अने आ वाद केवल अने केवल हस्त प्रतमाद छे। निश्कुलानन स्वामी ये पन गुणातितानन स्वामी ना बालपणना गोठिया बन्ने शेखपाटने भादराथी भिला थाए। अखिरात कथावारता करे मैन वसुदिया क्रम चाले। ए निश्कुलानन्द स्वामी पन गुनातितानन्द स्वामीनों आवो महीमा कहता कह छे, जेवा संत ये कहिये शिरो मनी, तेवा हरी सव शिर मोड निश्कुलानन्द निहालता न जड़े ए बेनी जोड, अक्षर अने पुर्ष्वत्तम एक अने अद्विती जेए। निश्कुलानन्द स्वामी संतो नी मोटपनि वाद करता लार्य ओननातितानन्द स्वामी प्रथम श्र्याणी मामु कह छे। महाराज स्वधाम पधार्या पछी एक वकत नित्यान स्वामी गरड़ामा वाद करता हाता कि कोईक राजा सच्छंगी थाशे ते मंदिरों ना शिखरों गुमटियों ने कांगराने तथा मंदिर ने चोपर फर्तु सौने रूपय करीने मढ़ी देशे पन आ रगविरजी महाराज जेवा आचारिय गुपालानन स्वामी तेथा गुणातित आनस्वा जेवा साधू मुलजी ब्रमचारी और आनन ब्रमचारी जेवा ब्रमचारी और दादाखाचर जेवा री भकत नई मले अधुर्लब छे ए वात नित्यानन स्वामी पड़ करें छे गुणातितानन स्वामी खूद पोते कहें छे अमें तो कोटी कल्प थया जोईये छिये पड़ पचास कोटी जोजन पृत्वी मां आवासाधू नथी मतलब के एक अने अध्वीतिय जैम पुर्शोत्तम एम गुणातितानन स्वामी एक अने अध्वीतिय अर्था गुणातितानन स्वामी अक्षर ब्रह्म जेटलों श्रीजी माराज्वी ऋट मा समाच था तो धर्म गिनान वाराज्य भक्ति कथा वार्ता एटलों जी गुणातितानन स्वामी नदा समाच था यह यह व्कत ना संतो के जहें ये वखते सास्त्री जी महारादी संप्रदाइस थाप्यों नो तो, सास्त्री जी महारादी अहयातिद्वती, अना तो महाराद न मलेला परम हुसो, शुका नंद स्वामी ये सुरतमा वात करेली, कि गुणाजिता नंद स्वामी वातू करे छे, ये थी महारादी वात जितलो स भापु रतन जी श्री जी महराद ना अंगत सेवक, महराद धम्मा गया पची महराद दी आगिना थी, जुनागट समागम मटे आवता, अने एक वकत समागम मैनो करी अने पाछा जता आता, जागा भगत ने मिदा पार्शन वड़ावा गया, लोल नदी पासे उभारया, अने त्यारे जागा भगत आज जोड़ी ने कईू, के बापु महराज नी कई प्रसाधी नी वात करो, त्यारे बापु रतन जी एक जागा भगत, वातों ना करना रातो तमारा जुनागड माँ छे, और ए वातों ना जिलना रापन तम जेवा अहीं छे, में तो अहीं आवी ने इटले कामना अने उंगना संकल्पों कोई ने थता नहीं, स्वामी पासे पने वो सत्युग वर्ते छे, ए में नजरे जोयू छे। आ वात करता बापु रतंजी आगल कयू, माटे नियम धर्म पाली स्वामी ने राजी कर्शो, ते साक्षा स्रीजी महाराज राजी थेया चेम मान जो। एकला गुणातितानन स्वामी नो मही मा के कोई ने पचे नहीं, एटले विजासंतों नाम साथे लेता होई, पन अलग-अलग परम होशो, पन एकनी एक वात विजासंत ना नाम बदलाईने गुणातितनू एकनुद नाम रे, ए आपन ने समझावे चे का अखंड साक्षात कारवाला गुणातितानन स्वामी, ब्रह्मानन स्वामी कहें छे, संप्रदायना धर्म धुरंधरो बद्धाज, जे ग्रंथने प्रमान भूत गणे छे, एवो मावदान कवी ये लखेलो ब्रह्म सहीता ग्रंथ, एमा ब्रह्मानन स्वामी लखें छे, जुनागण मंदिर न उत्तर मा ब्रह्मानन स्वामी ये सूचन करू कि मारा मंदल मा गुणातितानन स्वामी चे ये समर्थ चे वड़ी आपनी मुर्ती माद समलग न जोड़ायेला चे विदात्रानन स्वामी सहजानन अर्थदिपिका स्वामी नारान भगवान ना सहजानन नाम ना अर्थो करता ग सचिद आनंद स्वामी ने गुणाथित आनन स्वामी आधिक जे पोता ना भक्त चे, ये पन तरण अवस्ता ने विशे अखंड देखे चे, एवो आनंद, पोते पोता ना भक्त ने आप्योते माते सहजानन, गुणाथित आनन तो अवेज, गिनान विलास्त नाम नो गरंत, ना संग्रामशीना सम्वाद में एतिन्यानन स्वामी ये लख्यों चे संस्कृत गरंत चे पड़े मा गुनातितानन स्वामी नो मैमा लखता के चे अविच्छिन्नम् रदिध्यायन स्तैल धाराव दन्वहम विक्षमाना हरिम स्वेष्टम स्वांतोक्ष्णोस्त तथा गरता हा गुनातितानन स्वामी पोताना रदैमा पोताना इस्टदेवनु तेलनी धारानी जेम अखंड चिंतवन करे चे तथा पोताना नेत्रोनी आगल पन मुर्तिना दर्शन करे चे अचिंत्यानन ब्रह्मचारी एतो त्रने कालनी वात बाउस्पष्ट लखी स्थितो मातुर गर्भे हरिम विरतम योक्षर परम्चिदानन्दा कारम ललित वसनालं कृतिधरं अपश्यत पुन्याक्षं विदुमिव चकोर सुचिरुचिम गुणातीता अनन्दम मुनिवरमहम नौमि सततम माताना गर्भमा रया थका पन अक्षर थकी पर सचिदानन्द स्वरूप सुंदर वस्त्र अलंकार धारन करनारा शुद्ध कांती वाला पवित्र छे दर्शन जेना एवा सहजानन स्वामी ने चकोर चंद्रमानी जेम निरंतर देखता एवा गुणातीतानन स्वामी ने नामना मुनिवर ने हूँ नमस्कार करो छू इतले अखंड साक्षातकार वाला होय तो गुणातीतानन स्वामी ने साक्षातकार वाला हो वा थी ये अक्षर ब्रह्मा आ आचारिय विहारलाल जी महराजे गरन्थ लख्यों चे उनमत गंगा महात्मिया उनमत गंगा महात्मिय मा ए वरणन करता कैशे स्वामी नी भक्ती रूपी दोरी ये बंधै गया होए एम अर्दिक्षान पण एम नाथी दूर थता नई त्राण त्राण पेड़ी सुधी गुणातितानन स्वामी भगवानना अखंड साक्षात कारवाला आता एच चाले छे विहरीलाल जी सुधी चाल्यू महराज धाम्मा गया पच्छी त्राण पेड़ी सुधी एकत सरको महिमा चाले एज अपनने सुचुवे छे के गुणातितानन स्वामी साधारन परमावस नोता पण एक कैक असाधारन अता अलोकी कता पच्छी नू लक्षन केचे अखंड अनुवृत्ति पाल ना महराज धायू जुनागड कौन जशे एवक्ते गुणातित तयार थया तो हुझ जैश गुणातितानन स्वामी महराज नी अनुवृत्ति केवी पालता स्वामी पोते वात्मा कहा चेक वकद महराज धायू जै कोटो काल पाडिया कोटो टूट疫ू लाव जै तकैर मैं कै माक्षर सutे मांशंया भी क्ेविक थे माक्षर मांश्मां स्वाम्यम ये वात करी जियेम महराँचना कोई दिवस लो पी नथी र लोपवी ये नथी फृ युपाइव्य आज जुनेगोर 570 मांथे कोई आउ समय मोंुप नो पचे मुनें कै diffedy हुव आयो, तो मने शू थाई गयू, चालिश वरस, चार मास, अने चार दिवस, जुनागड मा रही, श्रीजी माहराद्नी अनुवरुत्ती पाली, एनो समग्र सत्संग साक्षी छे, तमाम गुणों थी अलंकुर्क गुणातितानन स्वामी हता, आम पण एक अने अध्विती हता, अने टले अक्षर अता, बिजी वात अवे आपणे करिये, तो अक्षर ब्रह्म गुणातितानन स्वामी माटे, भगवान नी आगिना सतत पालनारा, रहुविर्जी माहराद पन एमाटे क्या छे, आदेशम श्री हरेर नित्यम, पालयन, सावधानतक, क्वापिनाप्यनु मा स्वामी केवा आता, शुद्ध आशय वाला, श्री हरे ने आगिनानु पालन अम्मेशा सावधानि थी करता, क्यारे अनु जेटलू पन तेवो उलंगन करता, नई, आ मोटा संतनी व्याक्या वचनामरत्मा पन माहरादे करी छे, और छेल्लू, एमना गुणों, मोटा संतों स्वामी के सर्व उपरी पना उदगाता, नित्यानन स्वामी पने अमना उपर प्रसन, मुनी बावा पन प्रसन, भायात्मानन स्वामी पन प्रसन, अरे राम प्रताप भाई, ए पन सर्व उपरी पनानी वात सामली ने चल्ले चल्ले प्रसन न थाई गयेला, कारण के गुण मसंहीता आमा लखे छे। त्यारे एमिने प्यले थी कई राखेलू कि गुपळानन स्वामी ने बोलाव जो, निश्कुळानन स्वामी ने बोलाव जो, गुणातितानन स्वामी ने बोलाव जो, गुणातितानन स्वामी ने बोलाव जो, गुपळानन स्वामी आविश्यक्या कि अमें गिनान नी गांसडियों लईने आएवा आता, ते M ने M साथे लई जाईये छिये, पन तमें गिनान छोटे आते देवामा आवेवा छो, ते दिदेज राख जो, ते दाम मा वेला आववानो संकल्प करशो नई, आ विस्तार्थी प्रसंग आखो केवामा आवे छे, क कि एक वकत कोई वेपारी कापड नो वेपारी जंगल मा आपड लईने गयो, तो कोई यह खरीद यू नहीं कारण के लोको वस्त्र पहरता नो था, बीजो गयो यह खरीदायो नहीं, त्रीजो गयो यह खरीदायो नहीं, पचि एक बुद्धिश आली गयो, रेडिमेड मानी लईने पाचा दिये, पन तमें खोली छे, तो अवे खोल जो, सर्वोपरी पणा ना उदगाता, एक मात्र अने माहराद अक्षर ब्रमने भिळा अटला मातेद लागाता, माहराद नो यथार्त महिमा समझाई, अने ब्राम्मी स्थिती जीव करी शके, तो आहेतु आतो तो अवे रिते, मोटा परमा उसो, श्रीजी माहराद ने जेम, गुणातितानन स्वामी ने पण, एक अने अध्वितिय सर्वोपरी ना उदगाता, अखंड साक्षातकार वाला, अखंड अनुवर्ति पालदारा, एम कई, अने माहराद ने जेम बिर्दावता, जी अक्षर ब्रह्मनी गुणातितानन स्वामी नी अक्षर ब्रह्म तरीके नी प्रसिद्धी, शब्द अशाव प्रसिद्धी, आम तो माहराद ना गुरू, रामानन स्वामी ना गुरू, आत्मानन स्वामी ना वकत थी, आपना संप्रदायमा आ प्रसिद्धी थाई चे, आम अक्षर पुरुष स्वामी पासे आवेला अने अपनने आपेला ए प्रसंग मांथि आ महराधन दादा गुरु आत्मानन स्वामी नो प्रसंग। आत्मानन स्वामी ना शिष्य हता। अन्य पोते आपेल आशिर्वादनी स्मृति करावता कईू के तमारो संकल पास थी चार वरस पची फळचे। आवतिकाले चैत्रसुद नोमनी रात्रे सर्वार देशमा धर्मदेवने घैर पुर्ण पुर्शत्न भगवान प्रगट थशे। ते पची एटले चार वरस बाद तमारे तिया भगवान नो धाम रूप अक्षर पुत्र रूपे जनम लेशे। तो आत्मानंद स्वामी ऐसे ख बाद करे लिए। श्री जि महरादनार गुरु रामानंद स्वामी एम्ने पन वाद करे लिए। आ परसंग बेज को पची चार वरस पची शरद पूरण एमाने देव से उनाती तनानंद स्वाम tincा इन्ट अने जारे एकाद महिनाना थया ये वक्त रामानंद स्वामी कच्छती पाछा फर्ता भादरा आवेला भोडा नाते रामानंद स्वामी ने पुत्र ना जन्माक्षर बताएवा नेक़ योक स्वामी आनू नाम पाड़ो सिह राशे आवेली म आवे म उपर घणा नाम आवे पन रामानंत स्वामी ये मुलजी नाम राख्यू अने बुल्या कि बालक ना ग्रहों घणा उत्तम चे माट येनु मुलजी नाम सार्थक्षे सर्वधाम नाम समूलत्वात आधारत्वाद चिच्चिदाम बीजत्वात नैक विश्वेशाम हेतुत्वात मुक्षगामिनाम परमात्मरतेर मूलम साश्वतम अर्वकस्त्वयम तस मूलाक्षरत्वात्च मूलजी नामको भवेद परमात्मम प्रेम करवानी रीतनु ये सनातन मूल चे अने स्वयम मूल अक्षर चे अक्षर ब्रह्म जीवो अने इश्वरोनु मूल चे जीवो अने इश्वरोने ब्रह्मी स्थिति आपवानु मूल चे इटला मेटे अमनु जो नव मुढजी राखो। यह एक वकत समया में गये ला और जिए ला अगनिसो चाहनी साल में चैत्री पुनम्ना समये गये ला अने आमनी पासे ब्या त्रण हार रहता एक रगविर जी माराद्य पैराई गोपादानन स्वामी ने पैराई और जो जो पड़े लाई पच्छी एम ने गोपादानन स्वा स्वामी अमना काई तेज बताऊशे न तेज मा अक्षर दाम बताऊशे न एवो काई जो जो अशे पन गोपादानन स्वामी के आ चौथा बैठा ने एम मूड अक्षर प्यला गोपादानन स्वामी बैठेला गादी तकिये नित्यानन स्वामी गादी तकिये बैठेला पच शुकानन स्वामी बैठेला, और गुणाटिता न्ननी कि बैठेला, और चोथा बैठा, ये मुढख्षर छे, आ मालजी सवनिये, सास्त्री महराध थ्रDet्यां, योगी महराध थ्र the थ्र निर्गुण दाष स्वामी ने कि देला, केटलाई ने आवाद करेली गुणातितानन स्वामी पोते कहाँ छे केशेव जी उन दास स्वामी ने कईू जे प्राग जी वगेरे तमने मुल अक्षर कहाँ छे ते मने समझातू न थी ने हूँ विश्वासी छू ते जेम होई तेम को क्या रे स्वामी के उन अक्षर छू तेम तू जान अने बिजो अक्षर हशे तो मारे ने येने पंचात छे तू मारो विश्वास राख येम 32 वखत कईू पांचमा प्रक्रणी 3013 मी वाद वड़ी स्वामी केह छे आ सादू अक्षर छे एनो दिव्य भाव ने मनुष्य भाव एक समझवो ने आतो अजन माँ छे गर्भमा आवाज नथी ने अमनी रित्तो नटनी मायानी पेठे समझवी ने आतो माहरादना संकल पे करीने अहीं देखाई छे नुरुशियानन स्वामी इंगोर आड़ाना कुर्जी पटेल ने कहेलू अने कुर्जी पटेले सास्त्री मारादने प्रसंक एलो ए प्रसंक एवो छे नुरुशियानन स्वामी ए कुर्जी पटेल ने कहयू के कुर्जी भाव गुणातितानन स्वामी गढड़ा मंदिर ना कांगरा केटला कि Sw rushed, स्ट्रीकमां करते शिकती टार। शिकानन्सवामी ना पासे सिध्यानन्सवामीना शिष्य क्रश्ण चरण दा सावेला है. अन्य शुकानन स्वामी ने पूछीु के स्वामी मारा गुरु सिध्धानन स्वामी गुणातितानन स्वामी नो अपमान करेचे अथवा तो एम नो गुण देखाडता न थी अन्य बहर तो एमने अंय अटली प्रसिद दीशे तो मारे शुं समझु। वे शुका नंद स्वामी के क्या गुणातीता नंद स्वामी और क्या तमारा घुरू। एम कई अन्य करश्ण चरण स्वामी ने एमने प्रसंगों कहेला ये प्रसंगो सास्त्री जी महाराजा जयारे महवा आता कियारे कृष्ण चलन शांदा स्वामी पासे सांबलेला अपर प्रसंगो मा थी बेत्रण प्रसंगो आपड़े थोड़ा प्रसंगो जानिए एक वकत महाराद वर्ताल मा गोवाल मंदली मा परमावसों ने पिरस्ता आता अने त्यारे ब्रह्मानन स्वामी बेठेला बाजु मा गुणातितान स्वामी बेठेला महाराद ब्रह्मानन स्वामी ने के आसाधू क्यम जमें छे तो गुणातितान स्वामी ने पद्धती के भी क्रें लोकनशूलागे 21 खाई चे इप टनले एमें आ इक हैेऊ के सारू जमी जने घे टे Tokyo के स्री जीमाराज बोला के जियं कोठी मां डाना भरे एम अन्नने जमेए श्वाद तो मारी मुर्तिनों लेचे, त्यारे बधा बोईला कि आह माहराज एमना जेवु कठन छे, त्यारे माहराज फरी कईयो कि अखंड त्रण अवस्थामा अमने धरी रेया छे, ने मारे रेवानु धाम छे, वड़ी पाचो विजो एक प्रसंग, वर्ताल मा श्री जी म माहराज सभावरिडे बैठाता, मुक्तानन स्वामी अता, और बिजाबदा परमावसोपन अता, ये वखते माहराज मुक्तानन स्वामी ने पुछू का, गुणाजितानन स्वामी के वा, आ प्रसंग, शुकानन स्वामी क्रश्ण चरन दास ने किया छे, अनि त्यारे मुक् आदीना मोटाँची माताना गर्भम आवता पहला ने गर्भम आयोगा त्यारे अंने त्यारे अमारी मुर्तिने धारी रहाची ज्यारे वर्तालनों त्रिजो प्रसंग कहता कहे छे कि अधार साधू मांदा पड़्या अने गुणातितान स्वामी एमनी गोदडी धोई गौम ती थी आवता ता खबे गोदडियों आती अने महाराज वासन सुथर ने तिया जमी ने आवता ता न अन्मानवाडा दरवाजे बनने भिळा थाया गुणाति तानन्दस्वामी नी आखो औने महाराज नी आखो एक थे महाराज तिया स्थीर थाई गया प्रसंग लांबो चे टुकमा काऊँ छू तिया समय महाराज ब्रह्मानन्दस्वामी ने पूछिऊ कि आ साधुने अलखो छो ब्रह्मानन्दस्वामी के बहु सारा किर्तनों बोले छे महाराज के एम नहीं ये तो अमारी मुर्ती अखंड त्रण अवस्था मा देखे छे अन् प्रवर्त आओं चोथो प्रसंग ये जहरे गुणातिता अन स्वामी महांतो बनागा त्यारे महाराज कोर्जी दविने क हम है ममानन्दस्वामी की बोले अर्वर्माननु स्वामी ंधीने आपिश कहले तो हूं सो रट न अक्षरद्वाम भक्षिस पोछव अं आ गुणा स्वामी जुनागर्थी आज्याता और हूं आसन शोध्तोतो तो तो जुनागर्डोच भुषें महांत् असन है नहीं तो अनाधीना Crispy Pursotama महाराद ना वकत ना पार्चद नाजा जोगिया महाराद ने संतों ना पक्ष ने कारणой। लाकन क बढ़ली और अधरोज तो महाराद ना पार्षत थे गया। महाराद नी भेगा लाब लेता एक वात घ्याला में नाई ने आवता तान जो हुआ के संतो बिदा वातो करें चे सामढ़वा बेठा थोड़ी वार बेठा अपची महाराद पांस आवे महाराद के के मोडू थाय। तो के संतो वातो करता था पर तमारीज वातो करता था यह ने महाराद नी वातों में भूओ के विशेश न लागिव। यह ने हम के आपने भेगा रहातों यह ने वातों सुँआ वातो शू शाबढ़वा निए। महाराज भूले लाक मोटा साधु क्यारेक तमने समझाऊ शे त्यारे तमने समझाऊ शे आ प्रसंग पच्छी महाराज धाम्मा गया नाजा जोगिया साधु बेना घंशामदास नाम पढ़िव जुना गड़ाईवा अने एक वखद ध्यान करता था गुणातितन स्वामी आए अने के तमें ध्यान करता था के दोड़ा तलका वाली भैसने माथे हाथ फेर होता था कंशामदास अवाचक बनी गया कारण के मानसीमा गड़डा पहुंची गेला अने दोड़ा तलका वाली भैसने माथे हाथ फेर होता था गदगद कंठे सामी ने पगे लागी ने के सामी मारा अंतरमा उंडो भाव हतो कि तमें हजु खंडिया छो खंडिया पण आजे निश्चे ही थयो कि तमें चक्रवर्ती खरा अने महराद नुँ साक्षात सरुप छो हवे तमें अक्षर खरा अक्षर खरा बालमुकुंद स्वामी आ प्रसंग कहता गुणातितान स्वामी ने शिष्य बालमुकुंद स्वामी अने अने बालमुकुंद स्वामी नी वानी आ पुस्तक मा छपायलो प्रसंग छे जैराम ब्रह्मचारी जैमने मारे घैर आवजो छोगला धारी आवग थाल बनायों छे माहराद नी अंगत सेवा मा पन रहता एमने पन गुणातितान स्वामी नो महिमा गायों चालो संतो जाईए गड जूने रे आज एम जणाय छे मुने ए अक्षर नर देह पामी रे जैने वंदे सहु धाम धामी रे एछे गुणातितानन्द स्वामी तो अब धा श्रीजी माहराद ना मलेला संतो अरिभक्तो ते अक्षर ब्रह्म जानता त्यार पच्छी नी त्रीजी पेटी विहायर लालजी माहराद किर्तन कौस्तुब मालामा लखे छे मुण अक्षर अक्षर मूर्ती गुणातिता स्वामी तेने आप्या वरत्मान पोते पाली ने पच्छी पढ़ावु जनने दै घणु गिनान कारण के गुणातितानन स्वामी वियाललजी माहराद ने वरत्मान धारण करावेला इदले मुण अक्षर गुणातितानन स्वामी ए भाव एमने रहेलो एवी रिते जुनागटना ब्रह्मचारी जगदिशानन एमने घणा पदो बनायवाचे अखंडानन जे क्रश्न जियदाना पिताश्र इंद्रजी व्यास एमने पन आज प्रगिट्या पूराण ब्रह्मरे आबदा पदो बनायवाचे जुनागटना सद्गूरु स्वामी बक्ति प्रिया दास जैमने काविय कुसुमान जली मा एक गुणातितानन स्वामी मूळक्षर छे अवा शार्दुल विक्रिडित छंद ना पदो बनायवाचे गुणातितानन स्वामी ना अंगत शिष्य बालमकुन्द स्वामी हमना वाद करी ए मुझब स्वामी ना अक्षर पणाना घणा प्रसंगो एमने नोध्या छे गुणातितानन स्वामी ने शिष्य माधव चरन दास एमना शिष्य क्रश्ण चरन स्वामी, ये योगीजी माहराद ना दिक्षा गुरु, ए पन समर्थ मेधावी वचन सिद्ध सद्गुरु अता, एमनू पन उपदेश छपायों छे, एमा पन गुनातितानन स्वामी ना अक्षर ब्रम्म पणाना अने एक प्रसंगो लखाया छे अने मूर्तिवो अने शिला लेखो, विश्व समस्तना इतियासना वर्णनमा, प्रतिमावो अने शिला लेखोनु आगवू महत्व आरकावी जुमाइटे गणाई छे, गुनातितानन स्वामी अक्षर ब्रम्म छे, इवा शेकडो शिला लेखो, स्वामी नारण ना स्वामी नारण मंदिर जुनागड नी सीमा मा ए वखते आवता विस्तारों, के जेनो हाल जुनागड, पौरबंदर, गीर सौमनात, राजकोट, जामनगर अने अम्रेली जिला मा समावेश थाई छे, एना शेकडो गामडावो मा गुनातितानन स्वायनी मूर्ति, अक्षर म अक्षर ब्रह्म, अक्षर ब्रह्मा अवतार, आवा बदा नामों थी लखायेला छे, जिटला गामों मा थी आपनने फोटा मल्या, ए गामनी यादी प्याला काऊच, जुनागड, राजकोट, अम्रेली, पौरबंदर, जामनगर, गोंडल, मेंदर्डा, पाटसर, थाना पी पली, वेकरी, भंदूरी, वेरावल, मोटा गोखरवाला, नाना गोखरवाला, मानावदर, मांगरोल, आम्बलिया, मोटी पानिली, बालागाम, अगत्राय, वंथली, पाटिमानसा, वर्जांग जालिया, वडवियाला, गीर गरड़ा, उना, नारियली मोटी, आडिया, केर परियाचाड, रामपर, देवराजिया, इवनगर, भैसाड, रबारिका, पचपचिया, अंबाला, इतवाया, भाखरवाड, उमेज, पंचाला, मेवासा, गुंदासरा, पडवला, तोरी, मोटी कुकावाव, नानी कुकावाव, जुनी अलियाद, नवी अलियाद, वडिया, बायावदर, काणसरी, खारचिया, विसावदर, चनाका, सासन, कारंज, कालवानी, गडोदर, अजाब, गणोद, लिम्बुडा, ठाना पिपली, पिपलाना, कलाना, सनोसरा वगेरी. आ बद्धा गामों मा, एक अथ्वा एक्थी वधारे शिला लेखों मा, अने चित्र प्रतिमावों मा, अथ्वा दिवाल पर कोत्रेला शब्दों मा, गुणातितानन स्वामी ने अक्षर ब्रह्मा अवतार काया अचिया, एना प्रकारों अपने जानिये, एक मंदिर माजे प् आतिष्ठा करी होई, एमा गुणातितानन स्वामी ने अक्षर मूर्ति, अना दी मूल अक्षर मूर्ति, अथ्वा अक्षर ब्रह्मा अवतार काया होई, बीजू, शिखरबद्ध मंदिरों ने सुक्षयाने उपाड़नी मूर्ति रूपे, अथ्वा चित्र प्रतिमा स्वामी ने पद्रायवा होई, त्यां अक्षर ब्रह्मा कया होई, चोथू, जया भगवान स्वामी ना रहा है, अथ्वा अक्षर ब्रह्मा गुणातितानन स्वामी ने लिला करी होई, भोजन करी होई, स्नान करी होई, रंगोत्सव करी होई, सभा करी होई, एवा स्थानो उमा स्मुर्ती रुपे ए प्रसंग ना शिलालयको लखाया हो एमा गुणातितानन स्वावी ने अक्षर ब्रह्म्म के ब्रह्मा अवतार के अक्षर मुर्ती के अनादी मुड़ अक्षर मुर्ती कई हो हुई पांचमु कोई ग्रहस्ता रिभक ते साधूनी प्रेरना थी पंक्तियों मुर्ती रुपे सद्गुरु संतों मा अक्षर ब्रह्म गुणातितानन स्वामी लखाया हो हुई साथ मुणातितानन स्वामी ना शिष्यों जवा के बालमकुंद स्वामी योगेश्वर स्वामी आ बद्दा संतों मुर्तियों चित्र परतिमा अक्षर ब्रह्म गुणातितानन स्वामी ना शिष्य एम लख्यू होई. अने आठमू बालमकुंत स्वामी चपावेल अने त्यार पशी चपावेल स्वामी नी वातो. ए स्वामी नी वातो मा अक्षर मुर्ती गुणातितानन स्वामी नी वातो एव वकते लखाई होई. अने ए परंपरा गु स्वामी ने अक्षर ब्रह्म म कया होए, आवा स्थणों पाँच पंदर नहीं, पन सेकड़ों चे. एकज गाम ना मंदीर मा थी एकती वदारे स्थणों ये, स्वामी अक्षर मुर्ति तरीके नोंधाया चे, आवा संदर्भों, सेकड़ों प्राप्त थाई चे, आवा गिनानने कारणे, मोटा मोटा ये, पुर्शोत्तम साथे अक्षर नी मुर्ति पदरावानों संकल्पों पण कर्यों, परन्तु पदरावी शिक्याने शिखर बद्ध मंदीर मा, जोटे मुर्तियों पदरावानों ये आवा संदर्भों, अपने उपर कया, ये पाक्की खात्री करीने, मोटा ना आशिर्वाद ने कारणे आ कारिया करू छे, मोटा ना आशिर्वाद ना बे प्रसंगों आपने जानिये, जुनागडी साधू अरिजीवन दास, अक्षर पुर्शोत्तम नी सरवपरी निष्ठा इमने वारम वार्थ हतु कि आवा सर्वपरी माहराज पधार्या, अक्षर मुर्थी गुनाजत्तान स्वाई पधार्या, अन्य जो एमना सरुपवनी मुर्तियों न बेसे, तो स्वामी नाराणी नी शुद्ध उपासनामा अधूरू उरे, परन्तु एमनों अंतकाल नजिक आवी गयो, छता आ विचार्ति आमने अंतावस्ता लंबाती गई, पच्छी आमने विचार केरो, कि आक्षर ने पुर्ष्वत्तम नी मुर्तियों पध्राई विचार करता, प्रागजी भगत अने जागा भगत ना लाडिला, सास्त्री यगन पुरुष्ध दास सास्त्री याद ना शताब्धी मोच्षव ना यगनपुरुष्मृति मा अप्रसंग नो अध्यों जे वड़ी योगनिशो पंचावन ना जन्माष्टमी ना समयामा, भगत जी माहराद नो सन्मान थयू, त्यारे जागा भगत ने अम थयू, कि माया उपर पाटा पड़्य तो हवे जो गुणातितान स्वामी नी मुर्ति पधरावामा आवे, और सत्सिंगी जीवन जेवो विगत वार अक्षर पुरुष्वत्म ना महिमानो ग्रन्थ रच्वामा आवे, तो आचारिय ने संतान ने थी माहपुरुष्य जेवो दिकरो आपू, जीवाय ने कहिए त जो जागा वगत के चे वात साची याने भगवान वस्च अटलिया थाएंप सिल, जागा वगत चे शास्त्री महाराद तू मेरो कि तू ना करो, तोespère स्याष्ट्री महाराद की, हमारे एक पतु पथ्पा कोथाने लिवा जीए, तो पैसा करोंड़ी तो कि तुमारे किया वि तो सारू, में कईू सारू, जागा भगत के भगत जी मल्या छे, इमनों राजी पोछे, ते थाई जिशिए। अने शास्त्रीजी महाराजे, अक्षर ब्रह्म गुणातितानन्त स्वामी नी मूर्ति पदरावी, अने योगीजी महाराज अने प्रमुक्स्वामी महाराजे, मंदिरो, शास्त्रो और संतो बनावी खुब पुष्ट्री आपी. अने आजे आपनी सामे बिराजमान, आपने निरखनार, आपने जोनार, आपने जेना दर्शन करिये छिए, यवा महांद स्वामी महाराज, आरती, मंत्र, शास्त्र, अने ये करिते, अक्षर पुर्शोत्तम नी पुष्ट्री करिया छे, प्रकाष्णी गतिये, अक्षर आपने मल्या, तो आपने शू करवानू, आपने एमनी आग्निया पाली, एमनामा निष्ठा जोडी, जीव जडी, अने संब स्वरदविभाव साथे, एमने राजी करी शकीए, अने बीजा ने आ वात करी, एने पन अक्षर पुर्ष्वत्मने निष्ठा कराईवी शकीए, ए अक्षर प्रह्मनों उद्गोष, विश्वना प्राचिनतं शास्त्रो वेदने उपनिश्दो मा संबलाई छे, जे अक्षर प्रह्मनी आलबेल, परमात्मा श्री कृष्ण भगवाने भगवत गिता मा पोकारी छे, जे अक्षर प्रह्मनों महिमा, भगवान स्वामी संतो अने परभंसो थथा हरी भक्तो ये पन गुंजावयो छे संप्रदाइना अनेक शिलालेखो मा गुणातितानन मुळ अक्षर नो नाद आपनने संबड़ाई रहो छे आवी अक्षर ब्रह्म गुणातितानन स्वामी नी मोटाई पुज्य शुती प्रकाष स्वामी ये छनावट पुर्वक आपनी समक्ष प्रस्तुत करी छे ते बदल आपने तेओना खुब-खुब आभारी छे जे अक्षर ब्रह्म ना महिमा थी आजे समग्र विश्व गुंजी रहू छे ये अक्षर ब्रह्म नी चल मुर्तिना प्रतिष्टा महोत्सवे आयोजित आ अक्षर ब्रह्म गुणाति सत्रमा छेला पांच दिवस्ति आपडे अक्षर पुर्शो तमना सनातन जनानने विश्व तया समझी रहा छे आजे परम पुज्य गुरु हरी महन स्वाई महरादे प्रार्तना करिये के ते ओना आशिर वचन्ति आपड़ने कृतार्थ करे परम पुज्य स्वामिश्री प्रमुक्स्वाई महरादे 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 प्रमुक्स्वा वेर्थ जाय युग कर विद्वान संतों आपई पासे चे अटले आपने रहे नाजी एमनी पासे बदू जानी ले हुझी अक्षान के लिए जहूर से एपन आपने सपस्ट करें के अक्षान महाराद ने स्वरों परी जान। महाराद ने मरजी जान। महाराद ने अथार्थ मरजी जान। यहाद गुणातान स्वामी बद्धी वातो स्वामी माद लगू पड़े वियक्वेमानी अन्य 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 जोड एवी साविती अपन थाई स्वामान्सरों पन वदी बातो करें आन्य स्वामी नो मिवाक्यों पन अंति साविती थाई कि जब महाराज ने नाचे एम गुनातितन स्वाई नादी नाचे यह यूगी अपा करता है स्पष्ठ पने करता, के स्रीजी महाराज परब्रम पुष्वम नाराण, और गुरा भी गांच्वे मोरक्षियर्ब्रम, और सत्पुरुष मोक्ष्टु दार, असी दीन लीटीन उसम्य, यह आपे धड़क करेजिए, तो आपे कोई बाद आउसेद ने, और करेकर सुती गजब करेजिए, किटलों संसुरन, किटलों मत्यास है, तारे अवदू हात माईविए, एक परमान्षोन, और कया हेतु थी, जि कई आतक करी, यह बंदू काडियू, और गुनातिनास्वे मोरक्षरु छे, यह बंदू सपस्ठ आपना देखाई आए, किटलों मत्यावन, कि मनो मन्दं करेवेसे, तारे अवदू प्रशन आपे हात माय। इलिए अपन यह बंदू से थी, यह बंदू आए, यह बंदू से इण्खाई है, यह साश्चे महारत, बंदू जयाज्या, मुरक्षरु निवात आईदू आगी, ते आपच्या, कंबे आपच्या, यह आपने पास थे विए बाद माहिते स्वामी भेगें करें और भेगों करें उटलो नहीं, मुर्ती पदराई देदें अक्सान पुर्षतम, ये कोई लाग करें शेक है इतला स्वरीर है जो बालमकुन स्वामी नहीं एक जराक विगिनार के उपर थे इना पाड़े करें ता मंदिर भी करहां जरूए तो एमें भुभोई तकलिफ पड़ी पर वालमकुन स्वामी नहीं करें तान सिखनु मंदिर जोवशू पविष्पा तासे बूरक्षिर गुनात्यन स्वामी ये वेद स्वास्त्र पुरानों बद्धम मलत्वाजिए काली आपले स्वतिस्वामी वाद करें तलूमी बद्रेस्वामी पन्षोधी शास्त्र मात्री वाद्रे चूटी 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 नहीं ये इज मुदो छे सुट्परश्परश्ट्री महारada करी चूट पुरूश्टी चूटी चूटश्री हारम भारग करता है तो जैसा सुट्परश्परश्टी संट्र पुएंट्स है हैनि भादी आजू भाजू बद्धियो बुदू जै ह। थाया करें इतले आपने साथ्ते माय, यूगियों, प्रभुक्षामि महाराद, मल्या से अब्या स्वाजय हैं, आपना बाग्य सम्झ उपड़ा है, खाली होगी नहीं, एक वार कहीं उंचों में लिए गवी नहीं, आपना बाग्य प्रोट्रे समझ आपना बाग्या यह बाग्या एकले आवी ते शुती स्वामी जार अजार डंड़त करिये ते उची अच्छी अच्छी पद्रिश्वामी एमने अव्यक्स से अने विजा गनार से से अब बन्दान देले मादा पर युमाने तरे अवदी आवात आवी तो आवी गोष्टी करवानी जरूरू थे स्यदान साहिं महाराण में जरूरू